नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरी और आपका स्वागत है HDV News पर। अब आर या पार के मूड में दिखाई दे रहे हैं अडानी। जी हां, हिंडनबर्ग के खिलाफ कानूनी जंग के लिए अमेरिकी Law firm को हायर कर दिया गया है अडानी समूह की तरफ से। जी हां, इस वक्त की बड़ी खबर अडानी से जुड़ी हुई। अमेरिकी रिसर्च फर्म हिंडनबर्ग ने हाल ही में 24 जनवरी को अपनी एक नेगेटिव रिपोर्ट पेश की, जिसके बाद अडानी समूह को भारी नुकसान उठाना पड़ा। इतना ही नहीं, अडानी समूह के शेयरों में भी भारी गिरावट देखने को मिली। कंपनी का जो मार्केट कैप है उसको 100 अरब डॉलर जो है उसका नुकसान उठाना पड़ा। हिंडनबर्ग ने अपनी इस रिपोर्ट में अडानी समूह पर कई गंभीर आरोप लगाए थे, लेकिन अब गौतम अडानी की अगर बात की जाए तो इस शॉर्ट सेलर कंपनी से बदला लेने के मूड में दिखाई दे रहे हैं अडानी। जी हां, अब अडानी हिंडनबर्ग के साथ लीगल फाइट की पूरी तरह से तैयारी कर चुके हैं। अडानी ने हिंडनबर्ग के खिलाफ कानूनी जंग के लिए अमेरिका की ही बड़ी जो Law firm है उसको हायर कर लिया है। इस वक्त की बड़ी खबर जो रिपोर्ट सामने आ रही है, अमेरिकी लीगल फर्म Wachtell को हायर किया गया है। आपको जानकारी दे दें कि Wachtell एक चर्चित और विवादित मामलों की कानूनी लड़ाई लड़ने के लिए एक बेहद मशहूर Law firm है। दरअसल हिंडनबर्ग के खिलाफ अब जो कानूनी एक्शन है उसको लेकर के गौतम अडानी अपने जो निवेशक हैं, जो इन्वेस्टर हैं, उनको दरअसल आश्वस्त करना चाहते हैं, इसीलिए अब ये लड़ाई लड़ी जा रही है और उनका भरोसा भी गौतम अडानी जीतना चाहते हैं। आपको बता दें कि हिंडनबर्ग रिपोर्ट के बाद अडानी ग्रुप पर अब तक का इसको सबसे बड़ा जो है कॉरपोरेट संकट कह सकते हैं जो इस समय चल रहा है। हालांकि शेयर्स में रिकवरी हुई है और इसको निपटने के लिए अब समूह ने दिग्गज अमेरिकी वकीलों से जो है वो लगातार संपर्क किया। अडानी इस मार्केट में लगे हुए झटके से उभरने के लिए जो है हिंडनबर्ग के फाउंडर NathanAnderson के खिलाफ अब लीगल लड़ाई में जो है वो सामने आ गए हैं और अब लीगल एक्शन जो है वो लिया जाएगा। दरअसल फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक आपको बता दें कि सूत्रों के हवाले से जो खबर मिली है उसमें कहा जा रहा है कि हिंडनबर्ग के खिलाफ जो कानूनी लड़ाई है उसको लड़ने के लिए पूरी तैयारी हो चुकी है। अडानी समूह ने न्यूयॉर्क के Wachtell, लिफ्टन, रोसेन, कॉट्स जैसे बड़े-बड़े जो Law firm हैं उनसे जो है संपर्क किया, बड़े-बड़े जो लॉ एक्सपर्ट्स अमेरिका में बैठे हुए हैं उनसे संपर्क किया गया और हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद जिस हिसाब से कंपनी को इतना भारी नुकसान उठाना पड़ा उसके बाद आखिरकार अब ये कानूनी कार्रवाई के लिए जो है अडानी समूह ने इन चारों फर्म में से Wachtell को हायर किया है। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट में भी अडानी समूह के खिलाफ जो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट है उससे जुड़ी हुई याचिकाओं पर, दो याचिकाओं पर आज सुनवाई भी जो है वो इस समय होने वाली है।
तो यहां पर बड़ी खबर इस अडानी समूह से जुड़ी हुई। दरअसल एडवोकेट एम एल शर्मा और एडवोकेट विशाल तिवारी ने कोर्ट में याचिका दायर करते हुए यह कहा है कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के कारण अडानी के शेयरों में निवेश करने वाले जो निवेशक हैं उन निवेशकों को काफी ज्यादा नुकसान हुआ है और इस रिपोर्ट के कारण देश की छवि जो है वो धूमिल हुई है। तो यहां पर अब सवाल यह भी बनता है कि अब विपक्ष क्या कोई और मुद्दा लेकर के आएगा जिस हिसाब से बजट सत्र इस समय चल रहा है, क्योंकि सिर्फ अडानी के मुद्दे पर वो बात करना चाहते हैं, लेकिन अब गौतम अडानी जो हैं वो कानूनी लड़ाई के लिए पूरी तरह से तैयार हो चुके हैं। तो क्या विपक्ष कोई और मुद्दा इस समय लेकर के आएगा? क्या देश के कोई और मुद्दे पर विपक्ष बातचीत करना चाहेगा? क्योंकि अभी विपक्ष के पास से अगर बात की जाए तो अडानी के अलावा कोई और नाम जो है वो नहीं सुनाई दे रहा है। दरअसल क्या है इस हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट में, पहले इसके बारे में आपको बता दें। हिंडनबर्ग की जो ये रिसर्च रिपोर्ट है इसमें दावा किया गया है कि जो अडानी समूह है, अडानी ग्रुप है, वो दशकों से शेयरों के हेरफेर और अकाउंट की धोखाधड़ी में शामिल है, ये कहा गया इस रिपोर्ट में। और आपको बता दें कि ये रिपोर्ट जो है वो अडानी एंटरप्राइजेस के बीस हजार करोड़ रुपए का जो एफपीओ आने वाला था वो एफपीओ लाने से ठीक पहले जो है 24 जनवरी को जारी की जाती है। टाइमलाइन देखिए आप, और इस रिपोर्ट का असर इस कदर रहता है कि अडानी ग्रुप को अपना जो एफपीओ है उसको कैंसिल करना पड़ता है, आ जाने के बावजूद उस एफपीओ को कैंसिल करना पड़ता है निवेशकों का भरोसा जीतने के लिए। लेकिन जो ये रिपोर्ट आई थी हिंडनबर्ग की, इसको लेकर के अडानी समूह की तरफ से 413 पन्नों का एक जो एक्सप्लेनेशन भी दिया गया, इसमें ये आरोप जो है वो पूरी तरह से नकार दिए गए कि आधे अधूरे तथ्यों पर ये रिपोर्ट जो है पेश की गई है, इसमें सच नहीं है, इसमें फैक्ट्स यानी कि तथ्य इस रिपोर्ट में शामिल नहीं है। लेकिन इस हिंडनबर्ग जिसको आज विपक्ष जो है इतना ज्यादा तवज्जो दे रहा है, खुद सवालों के घेरे में है ये हिंडनबर्ग। कैसे, आइए आपको बताते हैं। दरअसल नीति आयोग के पूर्व उपाध्यक्ष अरविंद पनगाड़िया ने हाल ही में एक मीडिया हाउस से बातचीत की और उस बातचीत में कहा कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट और जो साख है वो शक के घेरे में है। अमेरिका में शॉर्ट सेलर्स के खिलाफ जांच चल रही है। उन्होंने आगे ये भी कहा कि ये जो कंपनियां हैं ये, ये भी दावा करती हैं कि उनके पास दशकों का अनुभव है, बहुत लंबा एक्सपीरियंस है, लेकिन हिंडनबर्ग की सच्चाई ये है कि ये खुद सिर्फ और सिर्फ छह साल पुरानी कंपनी है। जी हां, छह साल पुरानी कंपनी। वहीं पनगड़िया ने आगे इस मामले में कहा कि ये जो शॉर्ट सेलर्स हैं इनको एक्टिविस्ट शॉर्ट सेलर्स भी कहा जाता है। इनके पास शेयर नहीं होते हैं, लेकिन जो ये कंपनियां हैं ये कई तरह के एग्रीमेंट करती हैं।
फिर उसके बाद वो एग्रीमेंट करने के बाद ये लोग जो है वो खराब न्यूज निकालते हैं, खुद जानबूझ करके खराब न्यूज निकाल ली जाती है। हालांकि पनगड़िया ने यह भी इस मामले में कहा कि मैं हिंडनबर्ग की रिपोर्ट को लेकर जो है ऐसा कोई दावा नहीं कर रहा हूं, लेकिन कुछ शॉर्ट सेलर्स, हिंडनबर्ग भी एक शॉर्ट सेलर कंपनी है, कुछ शॉर्ट सेलर्स का ऐसा रिकॉर्ड है और इसी बात का जो इन्वेस्टिगेशन इस समय जो है वो जस्टिस डिपार्टमेंट अमेरिका में चल रहा है, जस्टिस डिपार्टमेंट अमेरिका इस समय कर रहा है। तो खुद सवालों के घेरे में है हिंडनबर्ग। वहीं आगे पनगड़िया ने यह भी कहा कि रिपोर्ट के बाद जिस तरह की प्रतिक्रिया भारत में देखने को मिली अडानी समूह के प्रति, इसी तरह की प्रतिक्रिया बाकी देशों में भी देखने को मिलती है, जो बाकी कुछ रिपोर्ट्स आई हिंडनबर्ग की। तो पनगड़िया ने यह भी बोला कि इससे पहले हिंडनबर्ग ने अमेरिका और चीन की कंपनियों को लेकर भी रिपोर्ट निकाली थी। अगर इसकी वेबसाइट पर देखें, हिंडनबर्ग की वेबसाइट पर देखें तो साल में करीब आठ से दस रिपोर्ट ये कंपनी निकालती है, हिंडनबर्ग निकालती है। और आगे पनगड़िया ने कहा कि इस कंपनी का खुद भी अगर बात की जाए तो खुद इस कंपनी की कोई पारदर्शिता नहीं है। कंपनी खुद मात्र छह साल पुरानी है, इस कंपनी में कितने कर्मचारी हैं ये भी इसकी वेबसाइट पर साफ नहीं है। तो जहां एक तरफ खुद हिंडनबर्ग सवालों के घेरे में है, तो वहीं दूसरी तरफ विपक्ष लगातार उसी हिंडनबर्ग की बात कर रहा है। लेकिन अब अडानी समूह पूरी तरह से तैयार हो चुका है कानूनी लड़ाई लड़ने के लिए, बड़े Law firm को हायर किया गया है। तो यहां पर एक तरफ जो विपक्ष लगातार इस हिंडनबर्ग रिपोर्ट का हवाला दे रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ ईडी और सीबीआई की जो जांच होती है उसको सवालों के घेरे में रखता है विपक्ष। उस पर विपक्ष को भरोसा नहीं है, लेकिन इस हिंडनबर्ग पर भरोसा है जो मात्र छह साल पुरानी कंपनी है और हमेशा से विवादों के घेरे में जो है वो रही है। बड़े एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि इसकी जब जब रिपोर्ट आई है तब तब वो कंपनी जो है उसको नुकसान उठाना पड़ा है। तो क्या ये हिंडनबर्ग पर सवाल उठाने के लिए कम बात नहीं है? तो यहां पर देखना होगा कि इस हिंडनबर्ग के खिलाफ अब कानूनी लड़ाई में आखिरकार अडानी समूह को कितनी जीत प्राप्त होती है, क्योंकि पहले भी ये कहा गया है इसमें कोई भी जो है वो तथ्य पेश नहीं किए गए हैं। बहरहाल अब देखना होगा कि क्या विपक्ष कोई और मुद्दा लेकर के आएगा, क्योंकि अब कानूनी लड़ाई जो है वो लड़ी जाएगी अडानी समूह की तरफ से इस हिंडनबर्ग रिपोर्ट के खिलाफ। तो वहीं दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो अब अडानी के शेयर्स में भी दोबारा से वो पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है, जो ये रिपोर्ट आने के बाद लगातार नीचे जा रहे थे, अब दोबारा से मार्केट में पकड़ बनाना शुरू कर दिया है गौतम अडानी ने। अब इस पर आपका क्या कहना है? जो ये खबर सामने आई है फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक अमेरिका की बड़ी Law firm को हायर किया गया है अपने खिलाफ जिस तरह से दुष्प्रचार जो है वो चल रहा था उसको लेकर के। अब इसमें आपकी जो भी राय है आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।